सबसे पहले बैंकिंग सो डालेंगे कुछ क्वांटिटी में उसके बाद उसके अंदर सूपर गल्यू मिला लेंगे कुछ इस परकार से सूपर गल्यू मिलाने के बाद उसमें सोलिड हुआ पार्टिकल को उठा लेंगे अगर उसे तोड़ने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं तूटेगा क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा सोलिड हो चुका है कांच के गिलास में पानी लेंगे उसके बाद उसमें सूपर गल्यू डालेंगे सूपर गलू डालने के बाहल हम देखेंगे कि ये सूपर गलू वैसे ही नौर्मल तरीके से निचे बैठ जा रहा है अब इसके अंदर डक्कन उतार के पूरा का पूरा गलू डालेंगे वो भी सेम निचे ही इस परकार बैठ जा रहा है लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा सोफ्ट है जैसे ही दो मिन्ट का वेट करेंगे और उसे बाहर निकालेंगे तो ये इंस्टेंट ही बहुत ज़्यादा सोलिड फॉम में आ चुका है मतलब कि ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो चुका है गरम पानी करेंगे उसी गरम पानी को एक कांस के गिलास में डालेंगे पानी के अंदर बोरैक्स को मिलाएंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद इसके अंदर सूपर गल्यू डालेंगे सूपर गल्यू कुछ इस परकार से बन जा रहा है ये शीशी में liquid foam में होता है लेकिन इसमें instant ही solid foam में आ जा रहा है ये देखो किस परकार की shape बन रही है इसमें आप देख सकते हैं normal water में किस तरह react कर रहा है और hot water borax वाले water में किस तरह react कर रहा है ये एक पूरा का पूरा solid particle सा है ये पूरी की पूरी एक shape ले चुका है बहुत ही अजीब हो गरीब सा लग रहा है शीशी में बचा पूरा का पूरा super glue इसमें directly सीदह ही डाल देंगे तो ये कुछ इस परकार shape ले जागा उपर ही उपर तैरेगा ये क्योंकि इसकी density भी कम हो गई है पानी से इसलिए ये उपर की तरफ भी तैर रहा है एक खास बात हो रहा है कि ये instant ही hard हो जा रहा है styrofoam की plate लेंगे उस plate के अंदर super glue डालेंगे इसके पैंदे पे super glue जैसे ही डाला गया ये plate गलना start हो गई और इसके आर पार छेद हो गया ओ पाई साव अब ऐसे ही 20 plate की layer लगाएंगे अब इन पूरी plate पे super glue डालेंगे और देखेंगे कि पूरी की पूरी गलती है या नहीं ये पूरा का पूरा super glue डाला तो जैसे ही डाला गया ये गलना start हो गई और बाई साव ये नीचे तक पूरी की पूरी गल चुकी है इनका पैंदा पता ही नहीं कहां गायब हो गया ऐसे ही एक कांज के बरतन में super glue डालेंगे और styrofoam की balls उसके अंदर डालेंगे तो देखेंगे कितनी देर में ये गल थी ओ भाई साव जस्ट विदिन कुछ सेकंड में ये गल गई alcohol लेंगे और alcohol को कांज के गिलास में डालेंगे जैसे ही कांज के गिलास में डाला उसके अंदर super glue मिला देंगे सूपर ग्लू मिलाने के बाद इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद यह सेम एज मिलक की तरह रियक्ट कर रहा है लेकिन इसे पीने की गलती मत कर ले ना बाई साव एक चमच लेंगे चमच के अंदर सूपर ग्लू डालेंगे और देखेंगे कि यह फ्लैमेबल होता है या फिर नहीं इसके अंदर जैसे ही लाइटर लाया गया इसने चलना स्टार्ट कर दिया इसका मतलब सूपर ग्लू फ्लैमेबल होता है कॉल गेट लेंगे कॉल गेट को पूरा का पूरा कांच के गिलास में निकाल लेंगे जैसे ही कांच के गिलास में पूरी कॉल गेट आ गई इसके अंदर सुपर गल्यू मिलाएंगे सुपर गल्यू पूरा का पूरा इसके अंदर जा चुका है अब इसे अच्छी तरह चमच से मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद कुछ अजीबो गरीब सी रियक्शन दिख रही है हमें ये एक कॉल गेड क्रिस्टल की तरह ही नजर आ रहा है एक गिलास में पानी लेंगे और कुछ बैंकिंग सोडा उसके अंदर मिला लेंगे और अच्छी तरह है मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद सुपर गल्यू डालेंगे दूसरे गिलास में और पूरा का पूरा उस गिलास को सुपर गल्यू से ही बर देंगे एक गिलास में बैंकिंग सोडा वाट रहा है दूसरे में सूपर गल्यू और दोनों को एक कांच के बरतन में मिलाएंगे और ये इंस्टनेट ही सोलिड भॉम में आ जा रहा है और इनके अंदर एक रियाक्शन भी हुई जो कि बहुत तेज दी और इंस्टनेट इसके अंदर कलोट बन चुका है यानि कि ये सोलिड भॉम में आ चुका है और ये थोड़ा गरम भी दिख रहा है अब इसे हटाने के लिए कांच फोड़ना ही पड़ेगा जैसे ही कांच फोड़ा गया उसके बाद इसको टेस्ट किया गया ये कितना हार्ड है तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड है इसको स्पैनर से चोट पहुंचाई गई लेकिन इस पे कोई असर नहीं हुआ लेकिन हटोड़ा मारने से तो ये तूट जा रहा है